Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो देखिए, मैं आपका दोस्त अभय आज आप लोगों के साथ लेकर आया हूँ वीडियो जिसमें आज हम देखने वाले हैं जो भी दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, जिनके भी पास Environmental Science सेकंड वाला सब्जेक्ट है, उन सभी स्टूडेंट के लिए एक One Shot Revision, जिसके अंदर मैं आपको इसके यूनिट नंबर 5 जिसका नाम है Global Environmental Issues and Policies, इस कंप्लीट यूनिट को एक One Shot Revision के अंदर कंप्लीट करवाने वाला हूँ। जो जो टॉपिक आपके एग्जाम के लिए रेलेवेंट है, आपके सिलेबस में दिए गए हैं, सारी चीजें आपको एक वीडियो के अंदर कवर करवाने वाला हूँ। तो बिना देर किए शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो और देखते हैं इस One Shot Revision को। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना करा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए अब शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो।
सबसे पहले क्लाइमेट, देखिए नाम है आपका ग्लोबल इशू एंड पॉलिसीज। इसमें सबसे पहले क्लाइमेट चेंज क्या होता है ये टॉपिक है आपका। तो देखिए, the average temperature in many region has been increasing in recent decades. पिछले कुछ डिकेड्स में क्या हो रहा है, एवरेज टेम्परेचर है जो किसी भी रीजन का, हर रीजन का वर्ल्ड में वो इंक्रीज हो रहा है, मतलब धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ता ही जा रहा है। The global average surface temperature has increased by 0.6 degree to 0.2 degree over the last century. कितना बढ़ गया है, जो एक्चुअल टेम्परेचर था उससे 0.6 डिग्री तक ज़्यादा बढ़ गया है temperature. Globally 1998 was the warmest year and the 1990 is the warmest decade. तो इससे क्या है, जो 1998 की ईयर था वो सबसे वार्म ईयर था और जो 1990 की डिकेड थी वो सबसे वार्म डिकेड रही है अभी तक के ईयर में। तो जो ये टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है एक्चुअल में इसी चीज़ को हम क्या कहते हैं, क्लाइमेट का चेंज होना कहते हैं। Its climate is changing making it more difficult for mankind to survive. ये जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है इससे क्या हो रहा है, जो लोग वहाँ रहते हैं उन्हें सर्वाइव करने में बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी हो रही है। The earth is continuously losing its ability to balance itself due to imbalance created by human activity. और अर्थ है वो अपनी स्टेबिलिटी खोती जा रही है क्योंकि ये जो टेम्परेचर राइज हो रहा है ये ह्यूमन की एक्टिविटी की वजह से हो रहा है, इससे फिर अर्थ पर इम्पैक्ट पड़ रहा है। तो ये होता है आपका क्लाइमेट चेंज होना क्या होता है, ठीक है। फिर एक टर्म आपने सुनी होगी ग्लोबल वार्मिंग क्या होती है। तो earth average surface temperature has been rising over the past century with most of the warming occurring in the last few decade. This phenomena is commonly known as global warming. जो ये अर्थ का टेम्परेचर बढ़ रहा है उससे अर्थ पर गर्मी बढ़ती जा रही है और जो ये टेम्परेचर बढ़ने से हीट बढ़ रही है अर्थ पर, जो ये फिनोमिना होता है इसी को हम क्या नाम देते हैं, इसी को हम ग्लोबल वार्मिंग का नाम देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है एसिड रेन क्या होती है। तो when fossil fuel such as coal, oil and natural gas are burned, chemical with sulphur dioxide and nitrogen oxides are produced. These chemical react with water and other chemical in the air to form sulfuric acid, nitric acid and other harmful pollutant like sulfate and nitrate. क्या होता है, जब हम फॉसिल फ्यूल जैसे कोयला और तेल वगैरह या नेचुरल गैस को जलाते हैं तो वो क्या बनाते हैं, वो सल्फर डाइऑक्साइड या नाइट्रोजन ऑक्साइड प्रोड्यूस करते हैं। वो एयर में जा करके वाटर के साथ रिएक्शन करके क्या बना लेती है, या तो सल्फ्यूरिक एसिड बना लेती है या नाइट्रिक एसिड बना लेती है या कोई अदर हार्मफुल पॉल्यूटेंट बना लेती है जैसे कि सल्फेट और नाइट्रेट। तो these acids pollutant spread upward into the atmosphere and are carried by air. तो जो ये पॉल्यूटेंट बन जाते हैं, जो ये एसिड बन जाते हैं, ये एयर की फॉर्म में होते हैं और ऊपर एटमॉस्फेयर में जाकर हवा में मिक्स हो जाते हैं।
Currently to current to finally return to ground in the form of acid rain. और जब बारिश होती है तो उस बारिश के साथ ये जो एयर रेन ड्रॉप्स होती हैं उसके साथ ज़मीन पर वापस आ जाते हैं। तो ये जो फिनोमिना होता है इसी को हम कहते हैं acid rain. Acid pollutant also occur as dry pesticides and gases which when washed from the ground by rain added to acid in the rain to form a more corrosive solution, this called is acid deposition.
Acid rain क्या हो गया, जब जो हम फॉसिल जलाते हैं उससे जो ऑक्साइड्स वगैरह निकलती हैं वो वाटर के साथ रिएक्ट करके हार्मफुल पॉल्यूटेंट बना लेती हैं, और फिर जब रेन होती है अर्थ के ऊपर तो उन रेन ड्रॉप्स के साथ वो ज़मीन पर वापस आ जाते हैं, उस चीज़ को हम कहते हैं एसिड रेन। अब जब ये ज़मीन पर वापस आ जाते हैं तो ये सॉलिड या गैस फॉर्म में वापस आने के बाद लिक्विड फॉर्म से क्या होते हैं, जब पानी के साथ बहकर एक जगह पर इकट्ठे हो जाते हैं, उस चीज़ को कहा जाता है एसिड डिपोजिशन, ठीक है।
फिर आता है आपका ओजोन लेयर डिप्लीशन क्या था, तो the ozone layer is a region of the earth atmosphere that contain a high concentration of ozone molecule. Ozone layer क्या है, एक अर्थ के एटमॉस्फेयर का एक वो एरिया है जहां पर ओ थ्री के सबसे ज़्यादा मॉलिक्यूल पाए जाते हैं, मतलब ऑक्सीजन के तीन मॉलिक्यूल्स सबसे ज़्यादा अमाउंट में पाए जाते हैं। It play a vital role in protecting life on earth by absorbing most of the sun's harmful ultraviolet radiation. ये किस चीज़ में हेल्प करती है, ये अर्थ पर लाइफ को सर्वाइव करने में, प्रोटेक्ट करने में हेल्प करती है, क्योंकि जो सन से अल्ट्रावायलेट रेज निकलती हैं, रेडिएशंस निकलती हैं, उन्हें ये एब्जॉर्ब कर लेती है। Ozone layer depletion refers to thinning and depletion of ozone layer in the earth stratosphere. ये ओजोन लेयर है वो अर्थ के स्ट्रेटोस्फीयर में मिलती है। तो ओजोन लेयर डिप्लीशन क्या हो रहा है, जो अर्थ, जो ये ओजोन की लेयर है ये धीरे धीरे पतली होती जा रही है और खत्म होती जा रही है, तो उस चीज़ को कहा जाता है ozone layer depletion. The primary cause of ozone layer depletion is the release of certain man-made chemical containing chlorine and bromine atom. जो मेन कॉज है ओजोन लेयर डिप्लीशन का वो क्या है, जो क्लोरीन और या ब्रोमाइन एटम है वो रिलीज हो रहा है एयर में, इसकी वजह से ये डिप्लीट हो रही है। सच है जैसे कि सी एफ सी एस का main halons, carbon tetrachloride and methyl chloroform, ये सारी चीज़ें एयर में जा रही हैं जिसकी वजह से ये ओजोन लेयर को इफेक्ट कर रही हैं। These substances were commonly used in refrigerator, solvents, foam blowing agent and fire extinguisher. ये कहाँ का यूज होते हैं, रेफ्रिजरेटर्स में, सॉल्वेंट्स में, फोम ब्लोइंग एजेंट जो होते हैं और फायर एक्सटिंग्विशर में इन सारी चीज़ों का यूज होता है, ये वहीं से रिलीज होते हैं। The primary cause of ozone layer depletion is the release of certain man-made chemical containing chlorine. ये हो गया, वही रिपीट हो गया है, ठीक है। तो ये आपका होता है ओजोन लेयर डिप्लीशन क्या होता है। अब आपको इसमें कुछ करने हैं, केस स्टडीज हैंगे, मतलब एक्ट्स के बारे में पढ़ना है, जो इंपॉर्टेंट एक्ट्स हैं हमारे एनवायरनमेंट के लिए ज़रूरी हैं, उन कुछ एक्ट्स के बारे में आपको पढ़ना है। तो सभी मैं लेकर आया हूँ जो जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए तो देखिए, अब आएगा Indian wild life protection act 1972 के बारे में हमें पढ़ना है। तो the wild life protection act 1972 is a comprehensive law in India that enacted with aim of protecting and conserving wild life in country. ये एक्ट कब लगाया गया था? 1972 में इनेक्ट किया गया था। और किस लिए इनेक्ट करा था? जो वाइल्ड लाइफ थी उसे प्रोटेक्ट और कंजर्व करने के लिए इसे इनेक्ट करा गया था। इसके अंदर क्या करा गया था? वाइल्ड लाइफ को क्लासीफाई करा गया था। The act classify wild life into different schedule providing different level of protection and punishment for offences belonging to each category. अलग अलग लेवल के पर डिवाइड कर दिया गया था शेड्यूल्स के अंदर वाइल्ड लाइफ को, जिसके लिए और किस बेसिस पर डिवाइड करा था कि किस वाइल्ड लाइफ को किस टाइप की प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, और अगर उनके रूल को कोई ऑफेंस को रूल्स को कोई वायलेट करता है तो जो ऑफेंस करा है उसके लिए क्या पनिशमेंट मिलेगी, उसके बेसिस पर वाइल्ड लाइफ को डिवाइड कर दिया था कुछ शेड्यूल्स के अंदर। Species listed in schedule one and part second of schedule two receive the highest protection. और जो स्पीसीज शेड्यूल वन के अंदर और शेड्यूल टू के पार्ट सेकंड के अंदर थी उन्हें सबसे ज़्यादा प्रोटेक्शन दी गई थी। फिर अगर बैन ऑन हंटिंग किया गया था, the act strictly act strictly prohibit hunting of wild life species listed in schedule one and para part second of schedule second. क्या बोला गया है? एक्ट ने हंटिंग को प्रोहिबिट कर दिया था, स्पेशली किन के लिए? जो शेड्यूल वन के अंदर और शेड्यूल टू के पार्ट सेकंड के अंदर स्पीसीज थी उनकी हंटिंग पर रोक लगा दी गई थी। It also regulate hunting of species listed in schedule three and schedule four. इसके अलावा शेड्यूल थ्री और शेड्यूल फोर में जो थी उन पर भी एक तरीके से हंटिंग पर बैन कर दिया था। फिर है प्रोटेक्टेड एरियाज, तो the act empower the government to declare certain areas wild life sanctuary, national park and closed area for protection and conservation of wild life. Act ने गवर्नमेंट को एम्पावर करा था कि वो कुछ ऐसे एरियाज बनाए जिन्हें वो wild life sanctuary, national park या क्लोज्ड एरिया का नाम दे, जहां पर ह्यूमंस की कोई भी इन्वॉल्वमेंट ना हो, वो सिर्फ वाइल्ड लाइफ के लिए हो, तो उन ऐसे प्रोटेक्टेड एरियाज बनाए गए थे। It also outline procedure for declaring and managing these area, और इन एरियाज को डिक्लेयर कर दिया गया था, मैनेज करने के लिए भी एक प्रोसीजर पूरा बनाया गया था। फिर है पेनल्टीज एंड ऑफेंसेस, तो the act provide for severe penalty for offence such as hunting, poaching and trading in wild life and their product. अगर कोई भी पर्सन वाइल्ड लाइफ की हंटिंग करता है, पोचिंग करता है और ट्रेडिंग करता है वाइल्ड लाइफ की, तो फिर उसके लिए अलग से स्pe-, ए, कुछ स्पेसिफिक पनिशमेंट, सीवियर पेनल्टीज भी बनाई गई थी और पनिशमेंट भी बनाई गई थी। इस पेनल्टीज के अंदर इम्प्रिजनमेंट थी और फाइन था, मतलब उसे जेल भी भेजा जाएगा और उसके ऊपर फाइन भी लगाया जाता था। नेक्स्ट एक्ट के बारे में जिसके बारे में पढ़ना है वो है द वाटर एक्ट 1974, जो कि किस लिए prevention and control of pollution of water के लिए बनाया गया था। The water prevention and control of pollution act 1974 is an important part of environmental legislation. The primary objective of this is to prevent and control water pollution to maintain restore the integrity of water.
इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या था? वाटर के पॉल्यूशन को प्रिवेंट करना, उसे कंट्रोल करना और वाटर की इंटीग्रिटी को बना के रखना। ये बनाया कब गया था? 1974 के अंदर। Constitution of pollution control board, इस एक्ट के साथ दो बोर्ड बनाए गए थे। The act provide for establishment of central pollution control board and state pollution control board. Central level पर एक बोर्ड बनाया गया था जिसका नाम था सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड और स्टेट लेवल पर बनाया गया था स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, जो इसकी रेगुलेशंस को मैनेज करते थे। Restriction on discharge of pollution, the act prohibit discharge of pollution in excess of prescribed standard into river or well, sewer or onto land. इस एक्ट ने प्रोहिबिट कर दिया था कि किसी भी तरीके का डिस्चार्ज डायरेक्ट वाटर में नहीं किया जाएगा, कोई भी पॉल्यूशन से रिलेटेड अगर लिक्विड है वो तो वो डायरेक्टली वाटर में नहीं डाला जाएगा, मिक्स नहीं करा जाएगा, उसे पहले ट्रीटमेंट करना है कंपनीज को, उसके बाद इंडस्ट्रीज उसे वाटर में रिलीज कर सकती हैं। फिर है पेनल्टीज, तो the act prescribe penalty for violation of its provision. Any person who fails to comply with standard or direction issued by pollution control board may face imprisonment or fine. अगर कोई भी इसके रूल्स की प्रोविजन की वायलेशन करता था तो उसके ऊपर इम्प्रिजनमेंट और फाइन लगाया जाता था। फिर है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1930, इसके अंदर the act was passed to prevent deforestation which result in ecological imbalance and environmental deterioration. ये एक्ट किस लिए पास करा गया था? जो डिफॉरेस्टेशन हो रहा था उसे प्रोटेक्ट, उसे प्रिवेंट करने के लिए, रोकने के लिए ये एक्ट बनाया गया था, जिससे क्या हो सके, इकोलॉजिकल बैलेंस बन सके और एनवायरमेंटल डिटोरिएट होने से बच सके। It prevent even the state government and any other authority deserve a forest which is already reserved. और ये किसके लिए बनाया गया था? जो फॉरेस्ट अभी तक गवर्नमेंट के पास नहीं थे और उनके डिफॉरेस्टेशन हो रहा था, उनके लिए स्पेशली बनाया गया था। It prohibit forest land to be use for non forest purpose. ये भी ये प्रोहिबिट करता था कि किसी भी जो फॉरेस्ट की लैंड है उस पर नॉन फॉरेस्ट पर्पज के लिए उसे यूज नहीं करा जाएगा, except with the prior approval of government. और अगर यूज करना है तो उसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट का पहले अप्रूवल लेना होगा। नेक्स्ट है the air prevention and control pollution act 1981। तो this act define air pollutant as any solid, liquid or gas substance present in atmosphere in such concentration as may be injurious to human being or other living creature or plant or property or environment. ये एक्ट किस लिए बनाया गया था? इस एक्ट के अंदर सबसे पहले तो आपको एयर पॉल्यूटेंट के बारे में बता रखा है, एयर पॉल्यूटेंट को डिस्क्राइब कर रखा है कि ऐसा कोई भी सॉलिड, लिक्विड या गैसेस मटेरियल जो कि अगर हवा में मिल जाएगा तो ह्यूमन या लिविंग क्रिएचर के लिए हार्मफुल होगा, उसे एयर पॉल्यूटेंट बोला जाएगा। और इसी को प्रिवेंट और कंट्रोल करने के लिए ये एयर पॉल्यूशन एक्ट 1981 बनाया गया था। नेक्स्ट है इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986।
तो environmental protection act 1986 is an important law aimed at protecting and improving the quality of environment in India.
तो इसका एम क्या था इसके अंदर? इसका एम था कि इंडिया का जो एनवायरनमेंट है उसकी क्वालिटी को प्रोटेक्ट करना और ज़्यादा इंप्रूव करना। This act empower the central government to take necessary measure to improve their protection of quality of environment and prevent control and abate environmental pollution. India के एनवायरनमेंट की क्वालिटी को मेंटेन करके रखना, उसको इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन को प्रिवेंट करना, कंट्रोल करना, जिससे और पॉल्यूशन ना बढ़े, इसने सेंट्रल गवर्नमेंट को ये एम्पावर किया था। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? The main objective of the act is to implement the decision of United Nation Conference on the Human Organization held at Stockholm in June 1972. इसका जो ऑब्जेक्टिव था वो था जो यूनाइटेड नेशन की कॉन्फ्रेंस हुई थी स्टॉकहोल्म में जून 1972 में ह्यूमन एनवायरनमेंट से रिलेटेड, उसका जो डिसीजन था उसको मेंटेन करके प्रमोट करना इसका मेन ऑब्जेक्टिव था। पावर क्या थी सेंट्रल गवर्नमेंट की? The central government is empowered to take necessary measures to protect and improve the quality of the environment to set standard of emission and discharge of pollution and regulate activity. इसने सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दे दी थी कि सेंट्रल गवर्नमेंट कंट्रोल करेगी कि जो हमारी क्वालिटी हैगी एयर की, एयर में जो पॉल्यूशन कितना इमिट होना है और कैसे उसे कंट्रोल करना है, इन सारी एक्टिविटी को सेंट्रल गवर्नमेंट कंट्रोल करेगी, ठीक है। नेक्स्ट हैगा पेनल्टीज में, तो the act contain provision for penalty and punishment for violation of its provision. इस एक्ट में इसकी प्रोविजन को अगर कोई वायलेट करता है उसके लिए भी अलग से पनिशमेंट दी गई है, पेनल्टीज दी गई हैं, उस पर फाइन लगाया जाएगा, इम्प्रिजनमेंट किया जाएगा और दोनों चीज़ें भी की जा सकती हैं based on how what is the offence की किस चीज़ का प्रोविजन का वायलेशन करा है उसके बेसिस पर उसे पनिशमेंट दी जाएगी। तो ये था हमारा यूनिट नंबर फाइव। यहाँ पर आपकी यूनिट नंबर फाइव कंप्लीट होती है। जितना भी इंपॉर्टेंट कंटेंट था सारा मैंने आपको कवर करवा दिया है। मे बी आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रही होगी, आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूले, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले इस टाइप के और कंटेंट के लिए। Thank you.